सो, यहाँ पे हम लोग देखेंगे Prime Number का प्रोग्राम लिखा कैसे जाता है। तो उससे पहले जानते हैं Prime Number होता क्या है। सो, कोई भी नंबर अगर वन और खुद के साथ ही डिविजिबल हो तो फिर वो नंबर प्राइम होता है। और हमें पता है कि ज़ीरो और वन Prime Number नहीं होते हैं। और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है टू एक ऐसा इकलौता इवन नंबर है जो कि मेरा Prime Number होता है। और उसके साथ ही टू और थ्री ऐसे दो कंसेक्यूटिव नेचुरल नंबर हैं जो Prime Number है। तो इसी इंफॉर्मेशन के साथ हम लोग स्टार्ट करते हैं लिखना Prime Number का प्रोग्राम। तो यहाँ पे मैंने एक क्लास बना दिया है Prime Number और एक फंक्शन बनाया है चेक प्राइम, जहाँ पे हम लोग लॉजिक लिखेंगे कैसे Prime Number चेक करना है। सो, पहले हम लोग यहाँ पे स्कैनर ऑब्जेक्ट क्रिएट करके इनपुट ले लेते हैं। Scanner input is equal to new scanner system dot in. अब यहाँ पे एरर क्यों आ रहा है वो हम लोग इजीली एक शॉर्टकट यूज करके देख सकते हैं, control one. So import scanner करना हमें। तो ये शॉर्टकट अगर आपको पता नहीं है तो शॉर्टकट वाला वीडियो ज़रूर जाके देखे, जहाँ पे हम लोग ने बहुत सारे शॉर्टकट डिस्कस किए हैं जो कि एक्लिप्स में रेगुलरली यूज़ होता है। फिर हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक मैसेज दे देते हैं enter any number. So input लेके अभी हमें स्टोर करना है एक इंटीजर वेरिएबल में। Suppose I N T num is equal to input dot next I N T. So यहाँ पे मुझे इनपुट मिल गया जो नंबर है मेरा। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे चेक प्राइम फंक्शन जो है वहाँ पे वो नंबर भेजना है और वहाँ से मुझे मिलेगा क्या कि वो नंबर प्राइम है कि नहीं। सो इफ मैं वो फंक्शन कॉल करता हूँ चेक प्राइम, और मुझे किसके साथ कंपेयर करना है, अगर ये ट्रू हुआ तो मुझे क्या प्रिंट करना है, नंबर इज प्राइम, और अगर नहीं हुआ then else number is not prime. तो यहाँ पे एक चीज़ आप देख सकते हो, मैंने इफ ब्लॉक जो लिखा उसके अंदर करली ब्रेसेस का यूज़ नहीं किया, क्योंकि अगर आप करली ब्रेसेस का यूज़ नहीं करते हो तो उसका मतलब है वो ब्लॉक के बाद जो भी पहला स्टेटमेंट होगा उसे वो कंसिडर करेगा। तो यहाँ पे मुझे सिर्फ एक ही स्टेटमेंट लिखना था तो मैंने करली ब्रेसेस का यूज़ नहीं किया। और एक चीज़ हम लोग यहाँ देख सकते हैं, जो हम लोग ने check num is equal to equal to true use किया है उसके बदले हम लोग ये इक्वल टू इक्वल टू ट्रू हटा सकते हैं। क्यों? जो भी मेरा रिजल्ट आएगा वो आइदर ट्रू होगा या फिर फॉल्स होगा, और तो कोई ऑप्शन ही नहीं है। और कोई भी इफ कंडीशन जब भी कंपैरिजन करता है तो उसका आउटपुट क्या मिलता है, आइदर ट्रू या फिर फॉल्स। तो यहाँ हमें equal to equal to true या फिर equal to equal to false लिखने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो अब हम लोग चलते हैं Prime Number का लॉजिक लिखते हैं। तो Prime Number निकालने के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, वन से लेके उस नंबर तक ट्रैवर्स कर सकते हैं और उस नंबर को डिवाइड कर सकते हैं वन से लेके एन तक, और देख सकते हैं अगर वो नंबर सिर्फ दो ही बार डिविजिबल है तो फिर वो नंबर मेरा प्राइम है। तो उसे कैसे लिखें, एक फॉर लूप लेते हैं। Suppose I N T I equal to one, one से लेके हमें कहाँ तक ट्रैवर्स करना है, आई less than equal to n तक, और इसे इंक्रीमेंट करते रहना है आई प्लस प्लस। अब हमें क्या करना है, अब देखना है इफ़ अगर मेरा जो नंबर है n परसेंटेज आई क्या है ज़ीरो, तो फिर क्या है मुझे काउंट करना है। तो काउंट करके हम लोग रखेंगे किसमें, उसके लिए एक वेरिएबल ले लेते हैं यहाँ पे I N T count equal to zero. So यहाँ पे मुझे क्या करना है, काउंट बढ़ाते रहना है, काउंट प्लस प्लस। सो अभी मुझे पता है इस लूप के बाद अगर मेरा count equal to equal to two हुआ तो इसका मतलब क्या, मेरा नंबर प्राइम है। क्योंकि अगर मेरा नंबर प्राइम नहीं होगा तो फिर वो दो से ज़्यादा बार डिविजिबल होगा ही होगा। तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, एल्स रिटर्न फॉल्स। तो ये हम लोग एग्जीक्यूट करके देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। सो एंटर इन नंबर, मैं एंटर करता हूँ फाइव, नंबर इज प्राइम. दोबारा एग्जीक्यूट करते हैं, मैं करता हूँ suppose nine, number is not prime. अब ये जो लॉजिक है मेरा बहुत ही बुरा लॉजिक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मैं वन से लेके एन तक ट्रैवर्स कर रहा हूँ। इससे थोड़ा बेटर कर सकते हैं हम लोग कैसे, वन से लेके एन तक अगर हम लोग डिवाइड करते हैं मेरा नंबर सिर्फ दो ही बार डिविजिबल होगा। लेकिन अगर हम लोग नंबर को टू से लेके एन माइनस वन तक डिवाइड करें तो फिर मेरा कितनी बार डिविजिबल होगा, एक भी बार नहीं होगा। तो वो लॉजिक हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं I is equal to two और यहाँ पे कहाँ तक, एन माइनस वन तक। और यहाँ पे मेरा काउंट अगर ज़ीरो आया तब वो प्राइम है या फिर प्राइम नहीं है। तो इसे एग्जीक्यूट करके देखते हैं। एंटर इन नंबर, सपोज सेवनटीन लेता हूँ, नंबर इज प्राइम। दोबारा एग्जीक्यूट करता हूँ, suppose eight, number is not prime. So ये भी मेरा कुछ इतना खास लॉजिक नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे मैंने सिर्फ दो इटरेशंस कम किए। तो इसे और थोड़ा बेटर हम लोग कर सकते हैं कैसे, यहाँ पे n माइनस वन के जगह पे n बाई टू कर सकता है। क्यों? क्योंकि कोई भी नंबर सपोज नाइन, अगर वो नाइन बाई टू करें हम लोग, जो कि होता है फोर पॉइंट फाइव इंटीजर में कंसिडर करें तो फोर, और अगर वो टू से लेके फोर तक डिविजिबल नहीं है तो ज़िंदगी में कभी भी उसके बाद फाइव से लेके एट तक डिविजिबल होने ही नहीं वाला है। तो इसीलिए यहाँ पे हम लोग टू से लेके एन बाई टू तक लूप चला सकते हैं और सेम एग्जीक्यूट करके देखते हैं। सपोज यहाँ पे मैं लेता हूँ नाइनटीन, नंबर इज प्राइम, और अगर मैं लेता हूँ suppose fifteen, number is not prime. अगर मैं लेता हूँ वन तो फिर क्या आता है, नंबर इज प्राइम, लेकिन हमें पता है ज़ीरो और वन Prime Number नहीं होते हैं। तो ये क्यों आ रहा है, क्योंकि ज़ीरो और वन के लिए हमने कंडीशन डाला ही नहीं है। तो वो कैसे डाले, यहाँ पे हम लोग कंडीशन डाल देते हैं if n equal to equal to zero और, और का सिंबल आपको पता है n equal to equal to one, तो फिर हमें डायरेक्टली यहाँ से रिटर्न कर देना है क्या, फॉल्स, क्योंकि वो नंबर Prime Number नहीं है। तो अभी हम लोग एग्जीक्यूट करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैं अगर देता हूँ one, number is not prime, यहाँ पे अगर मैं देता हूँ नाइनटीन, नंबर इज़ प्राइम. तो यहाँ पे हम लोग ने तीन लॉजिक देखा, लेकिन यहाँ पे अगर मैं कहूँ आपको कि जो थर्ड वाला लॉजिक है वो भी इतना अच्छा नहीं है, तो क्यों अच्छा नहीं है आप पूछोगे? तो क्यों अच्छा नहीं है, यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, टू से लेके एन बाई टू तक हम लोग कंपलसरी ट्रैवर्स कर रहे हैं और नंबर के साथ उसे डिवाइड करके देख रहे हैं कि वो डिविजिबल है कि नहीं, और बाद में काउंट करके हम लोग देख रहे हैं कि वो काउंट अगर ज़ीरो है तो प्राइम है, काउंट अगर ज़ीरो नहीं है तो Prime Number नहीं है। लेकिन सपोज अगर मेरा एक बहुत बड़ा नंबर है लेकिन वो टू से ही डिविजिबल हो जा रहा है, फिर भी हम लोग क्या कर रहे हैं, टू से लेके एन बाई टू तक ट्रैवर्स कर ही रहे हैं। लेकिन हमें क्या करना चाहिए, जब भी हमारा नंबर किसी भी नंबर से डिविजिबल हो जाए वहीं से हमें रिटर्न कर देना चाहिए कि वो Prime Number नहीं है। तो वो कैसे करेंगे, तो वो हम लोग करेंगे नेक्स्ट वीडियो में और उसे रिकर्सिव फंक्शन यूज करके करेंगे, क्योंकि नॉर्मल Prime Number लिखना हमें आ गया है। अगर आप इजीली इसे लिख दोगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन इंटरव्यूअर का होने वाला है कि can you do it using recursive method. तो नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिए क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है।